प्रूल माज के बाद हम सब साथ में होँगे किने होँगे ऐसा चानर्स मिलेंगा किने ही मिलेंगा विडियो श Rs. बदा दू यह सिर्फ फिल्मिमी इस्टेक्स हैं विडियो को दिल्पार लेने जा फस्नल नेने के तो फिल्कुल भी ज़रुरत नहीं है सो चिल करें और वीडियो इंजुआए करें अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सबस्क्राइब करें इस सीन में यहां पर फाइट हो रही है तो पीछे खड़ी सबी गाड़ियों की हेड लाइट्स चालू है लेकिन जैसे ही कैमरा जूम मारता है तो इस गाड़ी की लाइट बंद हुई नचर आती है यहां पानी डालने से सारा कीचर साफ हो जाता है फिर एक दम से वही कीचर वापस आ जाता है यह चिरकुट WDC कंपिटिशन को हिंदी में होस्ट कर रहा है फिर इन लोगों को गंठा समझ आ रहा होगा चारली तो यह फाइट जीत पिचाता है और यह बंदा चारली को कुछ नहीं कहता बलके होले से निकल जाता है अगर यह बोस्टर यूनिवस्टी का टॉपर है तो फिर यह बेकार सी जगा पर तक्के युखा रहा है चुप करके अमेरिका चला जाए इस सीन में यह चिर्कूट इस बंदे के पीछे खड़ा है पर जैसे ही कैमरा दूर से दिखाता है तो वही चिर्कूट इस बंदे से काफी दूर खड़ा नजर आता है यहां चरन ग्रोवर के सामने कुछ भी नहीं पड़ा हुआ पर जैसे ही कैमरा पीछे से दिखाता है तो यह पाने की बोतल यहां पर जादू से आजाती है और यहां पर दुनिया बर्चे न्यूज रिपोर्टर आये हैं बोलने की पर्मेशन सिरफ इंडियन रिपोर्टर को ही है बाकी सारे यहां पर क्या मेंगोले ने आए है अकेला डारेक्टर ही जैक की माश को बुरा बुरा कहता है और चैक के काम चेक करो डारेकटर को छोड़ belsोड़ें इन दोनों की माश पहना पहा कर निगल कर देता है और अध्र को यह पूरे स Krit तु कुछ नहीं है जरासा भी खराब नहीं हुआ चारली के सामने पड़ा हुआ कप क्लेट से बाहिर पड़ा होता है लेकिन जैसे ही कैमरा उपर से व्यू लेता है तो वही कप क्लेट के अंदर पड़ा होता है यहां यह कप टेबल के बिल्कुल साइड पर होता है लेकिन जैसे ही कैमरा उपर से व्यू लेता है तो ही कप साइड से आगे पड़ा होता है पहले इस गड़ी पर टाइम 8 o'clock था और 5 मिनट के बाद इसी गड़ी पर टाइम 10 o'clock होता है यहां इस आंटी के राइट साइड पर टैमी के शूस पड़े हैं लेकिन चैसे ही कैम पीछे से दिखाता है तो वो पापसाद आते हैं यहां डीजे को हैक रोहन नहीं किया है पर यह बात इन दोनों चिर्कुटों को पता कैसे चली सीन में पीछे खड़ी हुई गाड़ी इस डारेक्शन में खड़ी होती है और अगले ही सीन में उस गाड़ी की डारेक्शन अपने आप बदल जाती है दुबारा जाद यह लड़का जैक के बिलकुल क्रीब कर बोल रहा है पर जैक को फिर भी सुनाई नहीं दे रहा और चारली इतनी दूर खड़ा बोल रहा है वो इसको बिलकुल ठीक सुनाई दे रहा है जैक इस लड़के को हलका सा पंच मारता है और ये बंदा हवा में उड़ने लग जाता है यहां कैमरा जब दूर से दिखाता है तब ये केला टाइमी के मूँ के अंदर होता है पर जैसे ही कैमरा जूम मारता है तो वो ही केला टैमी के मूँ से बहुत दूर नजर आता है यह बंदा यहां पाराकर गिरता है तो सारे का सारा जूस इस पार गिर जाता है फिर अगले ही सीन में उसी गलास के अंदर सारे का सारा जूस वापस आ जाता है वाओ फिर से जादू यहां यह चिरकुट कच्रे से बाहर निकला है बने इसके कपड़े देखो चकाचक साफ हैं इस सेन में टैमी बैग से केक बाहर नकालता है और अगर और किया जाये तो टैमी ने यह केक कब खरीदा और फिर इस बैक के अंदर ये केक कैसे रखा जा सकता है इसका तो फुलूदा बन जाना था गलास आदे से ज्यादा ड्रिंक होती है पर जैसे ही कैमरा पीछे से वियू लिता है तो वो ही ड्रिंक आदे गलास से भी कम नजर आती है यहां टैमी के काम चेक करें मास्क इसने लगाया हुआ है पर ना किसकी बाहिर ही है फिर मास्क पहनने का फाइदा चारली के पास विकी की ये वाली फोटो होती है पर अगले ही सीन में वो फोटो ही बदल जाती है चरन ग्रोवर ने ये टैबलेट ऐसे पकड़ा होता है पर जैसे ही कैमरा उपर से वियू लेता है तो उसका हाँ यहाँ पर नहीं बलके यहाँ पर होता है इस सीन में इस सेफ का दर्वाजा पूरे का पूरा बंद हो जाता है लेकिन जब कैमरा अंदर से दिखाता है तो ये दर्वाजा बादा खुला होता है और दुबारा से बंद हो रहा होता है इस दर्वाजे को बाहर से खोलने के लिए भी विकी की जरूरत पड़ती है और अंदर से भी और अब यहाँ पर विकी नहीं है फिर यह दर्वाजा अपने आप अंदर से कैसे खुल गया कारली ने यह चाबी अपने पास ही रखी होती है क्या इसको पहले से ही पता था एक दिन डाइमर्ड यहां जरूर आएंगे जैक अपने मॉबाइल को पॉकिट से बाहर नकालता है और सीधा बात करने लग जाता है इसको तो नमबर डाइल करने की जरूरत ही नहीं पड़ी यहां यह सारे एक साथ ही बाहर निकलते हैं पर जैक यहां पर सबसे पहले पहुँच आता है और बाकी सारे बाद में आते हैं मॉहनी यहां पर डांस कर रही है और एक सेकंड भी नहीं रुपती तो फिर इसके कपड़े अपने आप चेंज कैसे हो रहे हैं इस सीन में महनी दर्वादा खोल कर इतनी दूर चल कर चारली के पास आ जाती है और चारली को फिर भी पता नहीं चलता महनी यहां इनको डांस सिखाने आती है और डांस सिखाने के साथ साथ ये इनको चाय भी बना कर पिलाती है और तो और साथ में इनके कपड़े भी सलाई करती है वो भी विल्कल प्री यहां टीम के स्पैलिंग भी गलत लिखे हुए हैं और डाइमन्ड के भी चारली की पूरी की पूरी शर्ट को आग लग गई है और इसको तो कुछ भी नहीं हुआ इन दोनों का डांस के साथ कोई लेना देना ही नहीं है फिर भी इन दोनों को जज़ बना दिया चारली के पास इन दोनों इन रंग रलियों की वीडियो कहां से आई पिक्चर में तो ये पताया टीम डाइमंड जब यहां डांस कर रही होती है तो सारी जनता मज़े ले लेकर डांस देख रही होती है पर जब ये डांस करना बंद कर देते हैं तो सारे लोग इनको मारने लग जाते हैं और ये सारे लोग जल्दी से नोकिया के मुबाइल नकाल लेते हैं यानि वोड सिरफ नोकिया के मुबाइल से ही कर सकते हैं और किसी से नहीं पर ये क्या, इस अंटी के पास भी नोगिया ही का मबाइल है। सभी टीम्स को WTC वालोंने बस्चें दी होती हैं, बर टीम इंडिया वाले गरीब टैक्सी करवा कर आ रहे होते हैं। नहां चारली ये ट्रिंक अपनी आँख में डाल लेता है, और इसका फेस एक साइड से गीला हो जाता है, फिर एक दम से चारली का फेस बिल्कुल ड्राई नजर आता है, वारे बाबा, तबी जजिस के नेम के नीचे उनका कंट्री नेम भी लिखा होता है, और चरन गरोवर के नाम के नीचे कोई भी कंट्री नहीं लिकी हुई, और ये क्या स्पेस में पैदा हुआ है, जैक ये इंजेक्शन विकी के गर्दन के नीचे लगाता है, और ये क्या, अंजेक्शन तो विकी के कालर के उपर लग रहा है, और ये इंजेक्शन देखो, विकी की गर्दन से कि भी दूर पड़ा नज़र आता है यहां इन दोनों चीरकुटों को देखें यह इतने महंगे डायमंड की सिक्यूरिटी ऐसे कर रहे हैं यह दोनों अपने साथ कुछ समान भी लेकर अंदर आते हैं और लॉक खोलने के बाद यह सीधा अंदर चले जाते हैं और समान यही पर ही नज़र आती है यहां पर इनके सारे के सारे कपड़े कीले हो जाते हैं पर जैसे ही यहां से बाहिर निकलते हैं तो इनके कपड़े बिल्कुश्क होते हैं नंदू को टीवी पर देखकर चरन ग्रोवर को पता ही नहीं चल रहा कि इसकी शकल तो मेरे बेटे से मिलती है और सा में विक्की भी खड़ा है इसको भी पता नहीं चल रहा कि ये तो मेरा हमशकल है चारली ने ये डाइमन ट्रॉफी में कब बर्ट की स्टाइम लगवाए मुवी में तो ये कहीं भी दिखाया ही नहीं है पर इसके हाथ तो बिल्कुल सलामत है डाइमन चोरी करने के बाद सबकी लाइफ सेट हो जाती है जैक डाइरेक्टर बन जाता है और टैमी जीरो से हीरो बन जाता है पर ये क्या इसकी शकल देखकर तो ऐसे लग रहा है जैसे ये तो हेजड़ा बन गया हो अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें